दोस्तों, भारत अगर किसी मामले में चीन जैसे बड़े देश को भी पछाड़ दे, बाकी देशों को भी पीछे छोड़ दे, तो हमें और आपको तो खुशी मनानी चाहिए। अभी तक अगर ऐसी कोई उपलब्धि भारत ने हासिल की तो देश के बड़े-बड़े मीडिया संस्थानों ने तो देश की मोदी सरकार को उसका क्रेडिट दे दिया। वहीं सरकार के समर्थकों ने भी मोदी जी को क्रेडिट देते हुए ढिंडोरा पीट दिया। आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, बड़ी खबर यह है कि भारत ने एक बहुत बड़े मामले में चीन को धूल चटा दी है, मगर ना तो किसी को खुशी हो रही है, ना देश का विशाल मीडिया चीख रहा है, चिल्ला रहा है, और सरकार के गलियारों में तो सन्नाटा ही पसर गया है, क्योंकि मामला है भारत की जनसंख्या का। यहाँ पॉपुलेशन यानी जनसंख्या के मामले में भारत ने चीन समेत बाकी देशों को पछाड़ दिया है। ट्विटर से लेकर तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर मुद्दा ट्रेंडिंग है। आंकड़े क्या कहते हैं, संयुक्त राष्ट्र ने क्या कहा है और आखिर इस जनसंख्या बढ़ने के पीछे की वजह क्या है, ये आपको इस खबर में बताने की कोशिश करेंगे। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. गरीबी, बेरोजगारी, महंगाई और अब जनसंख्या के मामले में धुआंधार आंकड़ा सामने आया है, किसी और देश का नहीं बल्कि हमारे ही देश भारत का। भारत दुनिया का सबसे ज्यादा आबादी वाला देश बन चुका है। इससे पहले दुनिया में सबसे ज्यादा आबादी वाले देश का जो टैग था दोस्तों, चीन के पास था, अब भारत के पास है। भारत की आबादी 142.86 करोड़ पहुंच गई है, जबकि चीन की जनसंख्या एक सौ बयालीस दशमलव सत्तावन करोड़। दैनिक भास्कर ने लिखा है, हमारी आबादी 30 लाख ज्यादा है। यह आबादी 1950 के बाद चीन से ज्यादा दर्ज की गई है। इस खबर पर संयुक्त राष्ट्र यानी UN ने मोहर लगाई है। हालांकि UN पिछले साल ही अनुमान लगा चुका था कि भारत की आबादी लगातार बढ़ रही है और ऐसा हो सकता है कि जल्द ही भारत इस मामले में चीन को भी पछाड़ दे, और वही हो गया है। यूएनएफपीए इंडिया के प्रतिनिधि ने कहा है कि भारत एक शक्तिशाली देश है, शिक्षा, स्वास्थ्य, स्वच्छता और आर्थिक विकास के मामले में लगातार आगे बढ़ रहा है। हम तकनीकी मामले में हर रोज नए-नए रिकॉर्ड्स बना रहे हैं। आंकड़े जारी करने के बाद यूएनएफपीए ने की मीडिया एडवाइजर ने एना जेफरीज ने यह कहा कि यह साफ नहीं है कि भारत की जनसंख्या चीन से आगे कब निकल गई। दोनों देश के आंकड़े जारी करने के समय में काफी अंतर है, तो इसका अनुमान लगाना बहुत मुश्किल है। हम यही बता सकते हैं कि चीन की जनसंख्या पिछले साल पीक पर थी, जिसके बाद इसमें साढ़े आठ लाख की गिरावट आई। इसके उलट भारत में पॉपुलेशन लगातार बढ़ रही है। तो खबर यही है दोस्तों कि आबादी के मामले में हम दुनिया में पहले पायदान पर आ गए हैं। लोग इस मामले को लेकर क्या-क्या लिख रहे हैं, एक एक करके आपको बता दें। आईपी सिंह लिख रहे हैं कि दुनिया के सबसे बड़ी आबादी वाला देश बना भारत, कुपोषण, भुखमरी, बेरोजगारी, अव्यवस्था में टॉप पर भारत। बढ़ती आबादी और चीन को पछाड़ने पर प्रधानमंत्री जी को हार्दिक बधाई। क्षेत्रफल में भारत पांचवा सबसे बड़ा देश, आबादी में हुआ नंबर वन, संयुक्त राष्ट्र संघ ने मुहर लगा दी है।
इसके बाद और भी बहुत सारे यूजर हैं। अपूर्वा भारद्वाज क्या लिखते हैं? लिखते हैं कि बिग ब्रेकिंग, UN के अनुसार दुनिया का सबसे ज्यादा आबादी वाला देश बना भारत। अब भक्त कंफ्यूजन में है कि इस महान उपलब्धि के लिए आखिर क्रेडिट किसको दिया जाए, आखिर ये क्रेडिट कौन लेगा। हालांकि क्रेडिट लेने के लिए अभी तक तो कोई सामने आया नहीं है दोस्तों, और यही चिंता का विषय है। अखिलेश यादव यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री लिखते हैं, चिंतनीय खबर, भारत की आबादी हुई सबसे ज्यादा, कारण सरकार की विफलता। विवरण, गरीबी बेरोजगारी के कारण काम में हाथ बटाने व कमाने के लिए व मेडिकल की कमी से बाल मृत्यु के डर से अधिक बच्चे पैदा करने तथा कंट्रासेप्टिव्स, इन्होंने एक मार्क किया है, एक टर्म का नाम लिया है, उसका वितरण ना होना, शिक्षा की कमी से जनसंख्या के दबाव को ना समझना। यानी ये कहीं ना कहीं इसमें बहुत सारे फैक्टर्स बताए जा रहे हैं कि आखिर किस-किस वजह से इस वक्त भारत की जो आबादी है वो बढ़ी है और किन वजहों पर सरकार का ध्यान नहीं गया, अभी भी नहीं जा रहा है, जिसकी वजह से अभी इस वक्त ये आंकड़ा जो है देखने को मिला है। लोग ऐसा कहना है दोस्तों। वसीम अकरम त्यागी लिखते हैं कि निर्मला सीतारमन फरमा रही थी कि भारत में मुसलमान खुशहाल है, उनकी आबादी बढ़ रही है, यानी आबादी बढ़ना खुशहाली का प्रतीक है। आज भारत विश्व में आबादी के एतबार से प्रथम स्थान पर पहुंच गया है। अगर निर्मला सीतारमन के तर्क को सही माने तो भारत दुनिया का सबसे अधिक खुशहाल देश है, तब गरीब क्यों? उन्होंने ये सवाल उठाया है कि अगर इतना खुशहाल है तो गरीबी क्यों दिख रही है। अलका लांबा कांग्रेस नेत्री हैं, लिखती हैं कि जितनी आबादी उतना हक, इस समय ये ट्रेंड कर रहा है। उम्मीद करते हैं प्रधानमंत्री मोदी जी की नजर जरूर पड़ी होगी और वो इस मुद्दे पर अपनी चुप्पी जरूर तोड़ेंगे। तो यहाँ सीधे तौर पर जितनी आबादी उतना हक, ये जो पूरा, अ, हैशटैग है दोस्तों, ये ट्रेंड किया जा रहा है। इनके बाद उर्मिलेश नाम के यूजर हैं, लिखते हैं कि भारत अब चीन से ऊपर हो गया, प्रगति की दौड़ में नहीं, पॉपुलेशन यानी आबादी की दौड़ में। एक अनुमान के मुताबिक भारत की आबादी आज एक दशमलव चार सौ अट्ठाईस बिलियन पार कर गई, जबकि चीन एक दशमलव चार सौ पच्चीस बिलियन के आसपास रह गया। काश यह आंकड़ा गलत होता, पर संयुक्त राष्ट्र ने भारत की बढ़त की पुष्टि कर दी है। यानी संयुक्त राष्ट्र ने सीधे तौर पर इसके ऊपर मोहर लगा दी है और उसी के बाद ये तमाम जो दावे हैं ये किए जा रहे हैं दोस्तों। जयराम रमेश लिखते हैं, जितनी आबादी उतना हक। कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे जी ने प्रधानमंत्री को पत्र, पत्र लिखकर मांग की है कि 2021 की दशकीय जनगणना जल्द से जल्द कराई जाए, साथ ही जाति जनगणना को इसका अभिन्न अंग बनाया जाए, इससे सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण को मजबूती मिलेगी। यानी जनगणना का दोबारा से दोस्तों 10 साल पर जनगणना होती है, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, और उसी जनगणना की बात यहाँ पर की जा रही है। इनके बाद नीता डिसूजा लिखते हैं कि सोच बदलोगे तभी देश बदलेगा। ये शोध रिपोर्ट साफ दिखाती है कि हम देश के आधे आबादी को पूरे अधिकार अभी भी नहीं दे पा रहे हैं, इस पर मनन चिंतन की आवश्यकता है। यहाँ इन्होंने एक अखबार का स्क्रीनशॉट शेयर किया है दोस्तों, जिस अखबार में हेडलाइन कहती है कि आबादी बढ़ रही पर महिलाओं की नौकरियां घट रही। देश में करीब 3.9 करोड़ महिलाएं कामकाजी, पुरुषों की तुलना में 10%।
यहाँ पर सीधे तौर पर महिलाओं के बारे में एक डेटा जो है वो जारी किया गया। कंचना यादव ने यहाँ पर बताया है कि इस आंकड़े को देखो और बताओ कि बहुजन भागीदारी कहाँ है। इंग्लिश न्यूज़पेपर में बहुजन आबादी से सिर्फ़ छह प्रतिशत है, सवर्ण अकेले चौरानवे प्रतिशत है। हिंदी न्यूज़पेपर में बहुजन सिर्फ़ सोलह प्रतिशत है, सवर्ण अकेले चौरासी प्रतिशत है। इंग्लिश न्यूज़ चैनल में बहुजन सिर्फ़ ग्यारह प्रतिशत है, सवर्ण अकेले नवासी प्रतिशत है। तो कई तरीके के जो दावे हैं दोस्तों वो किए जा रहे हैं यहाँ पर। मूल विषय यही है कि इस वक्त भारत की जो आबादी है उसने चीन का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, तो ज़ाहिर है कि चर्चा तो होगी, क्योंकि चीन जो है दोस्तों इस मामले में अब पिछड़ चुका है। लेकिन समझ में नहीं आ रहा है कि अभी तक इसका जो श्रेय है वो लेने के लिए कोई सामने नहीं आया है। आगे जाकर आपको क्या लगता है, ये जो पूरा मामला है ये चिंता का विषय है या फिर नहीं है? और अगर चिंता का विषय नहीं है तो आगे जाकर इसका श्रेय यानी क्रेडिट लेने के लिए कौन आने वाला है दोस्तों, ये देखना लाजमी हो जाएगा। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।